जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही वैक यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे आज के रात जो इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट का सबसे पहला मुकाबला खेला जाएगा Yorkshire vs Derbyshire के बीच में। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, पढ़ेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग यहाँ पे जरूर ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस जो भी आपको न्यूज़ मिलेंगे, फर्दर अपडेट्स होंगे, प्लेइंग इलेवन को लेके कोई चेंजेस होगा तो आपको यहीं पे उसका अपडेट मिलेगा। अब आइए मैच को लेके बात करते हैं। सबसे पहले वेदर को लेके बात करें तो इस मैच में थोड़ा सा बारिश का साया रहने वाला है। और अगर बात करें यहाँ पे पिच को लेकर तो पिच रिपोर्ट निकल के यही आया है कि यहाँ पे जो है आपको ये मैच देखा जाएगा लीड्स में खेलते हुए। अब लीड्स में क्या होता है ना कि रन बनते हैं अच्छे खासे, तो यहाँ पे आप बैटिंग मुफीद पिच मान कर चल सकते हो। यहाँ नॉर्मली आपको 160 के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर Yorkshire की पहले बल्लेबाजी है तो स्कोर बोर्ड पे आपको जो स्कोर लगते हैं नजर आ सकता है वो हो सकता है कि 180 के आसपास दिख जाए, लेकिन डर्बीशायर के केस में आपको 160 के आसपास का टारगेट देखने को मिल जाएगा। विनिंग परसेंटेज को लेकर बात कर ले तो यहाँ पे Yorkshire की टीम फेवरेट रहने वाली है और इसके विनिंग चांसेस आपको नजर आ जाएंगे 69% के आसपास। बात करेंगे डर्बीशायर को लेकर तो इसके विनिंग चांसेस यहाँ पे 31% के आसपास है। अब आइए हम बात करते हैं दोनों टीम पॉइंट्स टेबल पे फिलहाल कहाँ पे विराजमान हैं। तो यहाँ आपको दिखेंगे सबसे नीचे कौन सी टीम सबसे नीचे आपको ग्रुप, इस ग्रुप में तो ये लोग हैं ही नहीं, आपको दिखेंगे यहाँ पे नॉर्थ वाले ग्रुप में आ जाइए तो डर्बीशायर दिखेंगे आपको नंबर 6 पे, 3 2 5 1 6। और वहीं अगर बात करोगे सामने वाली टीम को लेके तो सामने वाली टीम Yorkshire आपको दिखेंगे नंबर 4 पे। दोनों टीम जो है वो एक एक मैच विन करके आ रही है। अगर प्लेइंग 11 को लेकर बात करें तो मुझे कोई चेंजेस बड़ा दिख नहीं रहा है। अगर टॉस के बाद कोई चेंजेस होता है तो उसको लेके हम बात करेंगे टेलीग्राम पे ही। जो रिसेंट के मीन्स प्रीवियस मैच में प्लेइंग 11 था मोस्ट प्रोबेबली आपको वही यहाँ पे दिखाई देने वाले हैं। अगर हम बात करें दोनों टीम के लास्ट के कुछ मैच का स्टैट्स को लेके तो वहाँ हम लोग देखते हैं, यहाँ आपको दिखेंगे दोनों की टीम मीन्स Yorkshire की टीम ने लास्ट के 5 में से 3 मुकाबला जो है वो हारे हैं, एक मुकाबला जीते हैं। बात करेंगे डर्बीशायर को लेकर तो लास्ट के 5 में से इन्होंने 3 मुकाबला जो है वो 2 मुकाबला हारे हैं और 2 मुकाबला इन्होंने जो है विन है, विन किए हैं। उसके बाद आपको एक मुकाबला टाई दिखने वाला है। अगर बात करेंगे 2021 में जो इनका आमना सामना हुआ था वहाँ पे देखिए क्या हुआ था। मैं पुराने स्टैट्स को ज़्यादा आपको नहीं बोलूँगा कि तरजीह देने के लिए, लेकिन कभी-कभी पुराने स्टैट्स बहुत ज़्यादा काम कर जाते हैं। बात करेंगे यहाँ पे Yorkshire को लेकर तो पहले बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने बोर्ड पे खड़ा किए थे 174 रन, जहाँ पे एडम लिथ 8 किए थे, कैडमोर यहाँ पे 13 किए थे, जो रूट 49, गैरी वैलेंस 9 रन, हैरी ब्रुक 48, पहले बल्लेबाजी मस्ट पिक हो जाएंगे, will friend 10, Jordan Thompson 21, Matthew Wade 6 run किए हुए थे।
गेंदबाजी में आपको दिखेंगे इधर से जो खेलते हुए मोस्ट प्रोबेबली कोई ना दिखे, एक तो जॉर्ज दिख जाएंगे चार ओवर तीस रन तीन विकेट, इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई यहाँ पे खेलते आपको दिखेंगे। लुइस रिस आजकल गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं। बल्लेबाजी में बात करें तो लुइस रिस यहाँ पे एक रन किए हुए थे, हैरी कैम इक्कीस, गोल्डमैन यहाँ पे खेल नहीं रहे हैं, लुइस डुप्लाई नौ रन किए थे, क्रिचले पाँच, ये इस टीम से नहीं खेल रहे हैं। बाकी जो इस टीम से खेलेंगे उनका नाम है गेस्ट छः किए हुए थे। उसके अलावा यहाँ पे आपको दिख जाएंगे जॉर्ज जीरो करते हुए। गेंदबाजी में बात कर ले तो जो रूट दो ओवर उन्नीस रन एक विकेट, एडम लीथ एक ओवर दो रन जीरो विकेट। यहाँ पे फिर आपको दिखेंगे जॉर्डन थॉमसन दो में पच्चीस रन दो विकेट, फर्गूसन खेलेंगे नहीं, रिसेंटली बेस भी एक मैच खेले थे उसके बाद इनका यूज़ नहीं किया जा रहा है, बाकी कोई आपको खेलते दिखेंगे नहीं। अब आइए हम बात करते हैं दोनों टीम के प्लेयर का लास्ट पांच मैच में ड्रीम इलेवन का कैसा पॉइंट रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे हेडन कर को लेकर। पहले गेंदबाजी हम बेहतरीन इसको कैप्टनसी में यूज कर सकते हैं। बिरासी, छः, इकतालीस, एक सौ बाईस और अस्सी पॉइंट्स इन्होंने लास्ट के पांच मैच में दिए हुए हैं ड्रीम इलेवन का टी ट्वेंटी में। सैन मकसूद को लेकर बात कर ले, मसूद को लेकर तो seventy seven, twenty six, thirty two, twelve और ट्वेंटी फोर पॉइंट दिए हैं। हरीश राव को लेकर बात करें forty nine, sixty two, forty nine, twenty five और फोर्टी फाइव पॉइंट दिए हुए हैं। ये आपको जो है मिनी जी एल जी एल में बहुत काम करेगा, इस सेक्शन को आप लोग ध्यान से देखिएगा। डेविड मलान को लेकर बात कर लें seventy one, eighteen, forty six, fifty seven और फोर्टी सिक्स पॉइंट दिए हैं। बात करेंगे जॉर्डन थॉमसन को लेके 92, 58, 91, 4 और 25 पॉइंट दिए। कैडमोर को लेके बात कर लें 13, 90, 11, 2 और 33 पॉइंट दिए। हैरी ब्रूक पहले बल्लेबाजी आप जरूर ट्राई कीजिएगा, सेकंड बल्लेबाजी में आप चाहो तो छोड़ सकते हो। इन्होंने 44, 111, 106, 463 और 14 पॉइंट दिए हैं। डब्ल्यू मैटसन 73, 31 और 17 पॉइंट दिए हैं। ए मैकरनन 74, 10, 103 और 37 पॉइंट दिए। पहले गेंदबाजी में आप डर्बीशायर की तरफ से इनको ट्राई कर सकते हो। राशिद 53, 31, 4, 68 और 39 पॉइंट दिए। एस्कोनस 35 दिए। ब्रुक गेस्ट 19, 52 और 28 पॉइंट दिए हैं। सदाब खान 18, 12, 56, 54 पॉइंट दिए हैं। एडम लीथ 56, 74, 23 और 11 पॉइंट दिए हैं। बात करेंगे जो रूट को लेके तो उन्होंने 37, 74, 85 और 51 पॉइंट्स दिए हैं। मार्कियट 41, 45, 4, 43 और 35 पॉइंट दिए हैं। लुइस डिप्लाई अच्छे प्लेयर हैं, पहले बल्लेबाजी जरूर ट्राई कर सकते हो। 52, 33, 62 और 6 पॉइंट दिए। बाकी जॉनी बेस्टो अभी खेलेंगे नहीं। लुइस रिस को लेकर देखिए बहुत ही बड़ा प्लेयर है, आप इसको बैक कर सकते हो। इन्होंने 32, 15, 21 और 22 और 86 पॉइंट दिए। डोमिनिक वेस्ट 39, 39 और 4 पॉइंट दिए। उसके अलावा आपको यहाँ पे जॉर्ज दिखेंगे नहीं, डेविड विली मोस्ट प्लेयर दिखेंगे नहीं, फिर आपको हैरी कैम्प दिखेंगे भी तो इनका बहुत खास स्टेट्स नहीं है। मैथ्यू वेट इनका भी कोई खास स्टेट्स नहीं है। बाकी नीचे आ जाइए, आपको यहाँ पे जो मुझे लगता है कोई प्लेयर खेलते नहीं दिखेंगे। अगर कोई अनएक्सपेक्टेड प्लेयर खेलते हैं तो उसको लेकर मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। अब आइए हम बात कर लेते हैं दोनों टीम लास्ट मैच में कैसे प्रदर्शन करके आ रहे हैं। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे Yorkshire को लेकर तो उनका लास्ट मैच में सामना हुआ था लिंस्टरशायर के साथ। वहाँ पे देखिए हुआ क्या था, एलिया पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे खड़ा किए थे 188 रन, जहाँ पे कलिन अकरवन 56 किए थे 33 बॉल में, ऋषि पटेल 57 किए हुए थे 37 बॉल में। बाकी किसी ने कुछ खास प्रदर्शन किया नहीं था। गेंदबाजी में बात करें हरीश रॉफ एक विकेट लिए थे, डेथ में गेंदबाजी करते हैं, याद रखिएगा अठारह बीस डालेंगे। मैथ्यू डेविस एक विकेट लिए थे, सदाब खान एक विकेट लिए थे, लेकिन इनको इस सीजन मार पड़ रहे हैं और अच्छा स्पेल नहीं डाल पा रहे शादाब खान। आदिल रशीद चार ओवर छत्तीस रन एक विकेट, डोमिनिक वेस एक में नौ, जॉर्डन थॉम्सन चार ओवर चौंतीस रन तीन विकेट। बात करें बल्लेबाजी में लिथ ट्वेंटी फोर किए थे, डेविड मलन पचास, कोहलर कैडमोर एक रन, जो रूट सत्रह, हैरी ब्रुक उनतीस किए हुए थे, शादाब खान सोलह, जॉर्डन थॉम्सन एक, मैथ्यू रेविस दो, डोमिनिक बेस एक, आदिल राशिद सात और हरीश रऊफ यहाँ पे पाँच रन किए हुए थे। अब अगर इनके तरफ से हम डेथ में बात कर लें तो आपको दिखेंगे हारिस रऊफ और जॉर्डन थॉम्सन। बात करेंगे अब सामने वाली टीम को लेकर तो उनका जो लास्ट मुकाबला हुआ था डर्बीशायर का, वो हुआ था इनका जो खेले थे ये, वो यहाँ पे आपको दिखेंगे वार के साथ खेले थे, जहाँ पे तीन रन से इनको हार झेलनी पड़ी थी। पहले गेंदबाजी इन्होंने किया हुआ था, हैडन कर विकेटलेस किए थे। I think ये मैच नंबर वन है। मैच नंबर टू को लेकर हम बात करते हैं। मैच नंबर टू इनका हुआ था एल के साथ, जहाँ पे डर्बी की भी टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ उनसठ रन बोर्ड पर खड़ा किए थे। शान मसूद 53 के थे, लुइस रिस उन्नीस रन, हैरी केम आठ, मैटसन आठ, ब्रुक गेस्ट तीन, Louis du Plooy thirty eight run, Hayden Kerr उन्नीस रन किए हुए थे। अगर हम बात कर लेंगे यहीं पे गेंदबाजी में तो हैडन कर को दो विकेट मिला हुआ था, दो ओवर सोलह रन, छः रन, दो विकेट, when Madsen एक ओवर सात रन एक विकेट, मार्कियट चार ओवर तेईस रन एक विकेट, मैट मैकर्नन तीन ओवर सत्रह रन दो विकेट, जॉर्ज चार ओवर चौबीस रन एक विकेट, सेमुअल कनर्स दो ओवर नौ रन एक विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लें, हाइडन कर कंफर्म आपको डेथ में दिखेंगे। इसके अलावा आपको दिख जाएंगे यहाँ पे या तो जॉर्ज या फिर सेमुअल कनर्स आपको डेथ में गेंदबाजी करते नजर आ सकते हैं। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। विकेट कीपर सेक्शन में बात करें तो मैंने यहाँ पे टी कोहलर कैडमोर को लिया हुआ है। इसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई अच्छे पिक नजर नहीं आ रहा है। बात करें बल्लेबाजी में शान मसूद को मैंने लिया है, डेविड मलान को लिए हैं, उसके अलावा मैंने अपनी टीम में जगह दिया एडम लिथ को, और मैं जो रूट को लेके जाऊंगा अगर इनका पहले बल्लेबाजी आता है तो। अगर ये सेकंड में बल्लेबाजी करने जाते हैं तो मैं इनको ड्रॉप कर दूंगा। हैरी ब्रुक बेहतरीन प्लेयर है, जरूर आप इनको बैक कीजिए। पहले बल्लेबाजी इनसे बेहतरीन पिक आपको नहीं मिलेगा। सेकंड बल्लेबाजी हो सकता है जब ये बल्लेबाजी करने आए तो इनके पास ज़्यादा स्कोर बोर्ड पर रन लगा ही ना हो। मैंने यहाँ से शादाब खान को लिया हुआ है, फिर से मैंने इनको अपनी टीम में जगह दिया हुआ है, जॉर्डन थॉम्सन को बैक किया हुआ है। इसके अलावा मैं अपनी टीम में लुइस डुप्ले को लेकर जाऊंगा, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर जिस तरीका से पिछले मैच में था वो बहुत ही निंदाजनक था। नंबर छः के बल्लेबाज नहीं, ये टॉप फोर वाले बल्लेबाज हैं। अब पता नहीं टीम मैनेजमेंट इनको लेकर क्या सोच रहे हैं। वन ऑफ the best मैं समझता हूँ कि डोमेस्टिक सर्किट के प्लेयर हैं। बात करें यहाँ पे यॉर्क की तरफ से तो मैंने आदिल राशिद को लिए हैं, उसके अलावा मैंने अपने टीम में जगह दिए हुए हैं यहाँ से हारिस रऊफ को। अब देखो यॉर्क का जो कोटा था वो मैंने कंप्लीट कंप्लीट कर दिया यहाँ से। अब मैं चाह के भी इनमें किसी को ड्रॉप नहीं कर सकता हूँ। हाँ ये बात और है कि अगर यॉर्क की पहले बल्लेबाजी आती है तो हो सकता है मैं शादाब खान की जगह यहाँ पे जो रूट को तरजीह दे दूँ। अब बात करते हैं सामने वाली टीम की जो प्लेयर हैं दो, तो हेडन कर को मैं लेकर जाऊंगा, उसके बाद मैं अपनी टीम में लेकर जाऊंगा। अगर यहाँ पे कॉर्नर्स की पहले गेंदबाजी आती है तो मैं एस कॉर्नर्स को अपनी टीम में बैक कर सकता हूँ। उसके अलावा मैं यहाँ पे लुइस डुप्ले को भी बैक कर सकता हूँ, या फिर मैं यहाँ पे लुइस रीस को भी बैक कर सकता हूँ अपनी टीम में। फिलहाल के लिए मैंने अपनी टीम में यहाँ से डब्ल्यू मैटसन को लेना उचित समझा है। उसके बाद मैंने अपनी टीम में जगह दिया हुआ है लुइस रीस को। मैं एल डुप्ले को लेकर सोचूंगा अपने फाइनल टीम में। अब देखिए फाइनल टीम टीम प्रीव्यू तो मैंने विकेट के पीछे लिया है टी कोहलर कैडमोर को, बैटिंग में मैंने लिया Adam Lyth, Shan Masood, David Malan और डब्ल्यू मैटसन को।
बात करें ऑलराउंडर से तो मैंने लुइस रीस, सदाब खान और जॉर्डन थॉम्सन को लिया हुआ है। बॉलिंग में बात करें तो आदिल रशीद को मैंने लिए, हारिस रऊफ को लिए, हैडन कर को मैंने अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। बात आती है कैप्टन वीसी को लेकर, सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यहाँ पे आप लोग खुद का भी दिमाग लगा सकते हो। अगर यहाँ से एच कर की पहले बॉलिंग आती है तो मैं आंख बंद करके इनको एज ए कैप्टन ट्रेड करने वाला हूँ। अगर यहाँ पे जॉर्डन थॉम्सन, सदाब खान की पहले बॉलिंग आती है तो मैं डेविड मलान को अपना यहाँ से कैप्टन दे सकता हूँ। तो मैंने फिलहाल के लिए अपने टीम में जो कैप्टनसी दिया हुआ है वो मैंने दिए हैं एच कर को, और वीसी मैंने दिए हैं अपना फिलहाल यहाँ से सदाब खान को। बाकी टॉस के बाद मैं डिसाइड करूंगा मुझे किसको कैप्टन देना चाहिए, किसको वीसी देना चाहिए। अगर मेरे कोई फाइनल टीम में बदलाव होंगे तो उसका अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। साथ में कुबेरा का डियो क्विंटो पिक्स और एक्सेंस ट्वेंटी टू का बाई सेल मल्टीबैगर का भी पिक्स मैं आपको टेलीग्राम पे देने का कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।